बेसिक टू एडवांस computer सीखने के लिए हमारे चैनल की पॉइंट्स को सब्सक्राइब करें।
हेलो एवरीवन, आज इस वीडियो में आपको माउस के बारे में बताने वाली हूँ। तो माउस के बारे में आज इस वीडियो में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे। तो माउस क्या है, उसके कितने कीज़ होते हैं और उन कीज़ का क्या यूज़ है और कब और किसका यूज़ करें। तो चलिए मीनिंग से स्टार्ट करते हैं। तो mouse is a input device. तो जैसे आप जानते हैं कि माउस एक इनपुट डिवाइस है जिससे हम इनपुट देते हैं। It is a also known as pointing device. It means जो माउस है उसे पॉइंटिंग डिवाइस भी बोलते हैं और ये ड्रैग एंड ड्रॉप करने में भी काम आता है। तो चलिए मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाते हैं कि अगर आप किसी भी चीज़, किसी भी टेक्स्ट को अगर पॉइंट करना चाहते हैं, पॉइंटिंग करना चाहते हैं, एक सिंगल सेंटेंस को या वर्ड को या एक टेक्स्ट को सिलेक्ट करना चाहते हैं तो आप कैसे करेंगे। तो ये आप पॉइंट पॉइंट के थ्रू ही कर सकते हैं। तो चलिए हम आपको प्रैक्टिकल करके दिखाते हैं। तो आप देख रहे हैं मैंने एम एस वर्ड ओपन कर लिया है। अब अगर आपको किसी सिंगल वर्ड को पॉइंट करना है, अगर आपको यहाँ पे ए के पास कर्सर करना है तो आप माउस के थ्रू ही पॉइंटिंग कर सकते हैं इस तरह से। अगर आपको सिलेक्ट करना है, ड्रैग करना है तो आप इस तरह से इट मीन्स माउस के कीज़ को घसीटते हुए क्लिक करके जाना है तो ये आपका ड्रैग हो जाता है। ड्रैग मतलब मीनिंग ही होता है घसीटना या किसी भी चीज़ को जो हम सिलेक्ट करते हैं तो उसे ड्रैग करते हैं। तो ये हमारा हो गया। अगर आप किसी भी चीज़ को पॉइंटिंग करते हैं तो ये माउस के कीज़ के थ्रू ही कर सकते हैं, इसीलिए इसे पॉइंटिंग डिवाइस ही बोला जाता है, क्योंकि बेसिकली माउस जो है वही एक ऐसा डिवाइस है इनपुट डिवाइस में जो किसी भी टेक्स्ट को पॉइंट करने में काम आता है। अब चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। अब है टाइप ऑफ कीज़। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे लेफ्ट बटन है, स्क्रॉल बटन है और राइट बटन है। इट मीन्स माउस के तीन कीज़ होते हैं, लेफ्ट, राइट और स्क्रॉल। अब पहला देखिए लेफ्ट बटन, इसका यूज़ क्या है। Use to open a program double click. It means अगर आप किसी भी प्रोग्राम को ओपन करना चाहते हैं तो माउस के लेफ्ट बटन का यूज़ करना है और उसे डबल क्लिक करना है। तो चलिए हम आपको करके दिखाते हैं। आप देख रहे हैं कि हम डेस्कटॉप की स्क्रीन पे हैं और इसमें से अगर मुझे कोई भी फाइल या फोल्डर या आइकन को ओपन करना है तो अगर आप एक बार क्लिक कीजिएगा तो वो आप देख रहे हैं कि ये सिलेक्ट हो चुका है। अगर आप इस पर डबल क्लिक करते हैं तो ये इस तरह से ओपन हो जाएगा। अगर आपको इसमें से कोई फाइल ओपन करना है तो आप इस तरह से उस पर डबल क्लिक कीजिए तो ये आपका ऑन ओपन हो जाएगा। तो आप देख रहे हैं माउस के लेफ्ट बटन का कितना यूज़ है। अगर आप सिंगल क्लिक करते हैं तो किसी भी किसी भी फाइल, फोल्डर या आइकन को सिलेक्ट करता है और अगर आप डबल क्लिक करते हैं तो वो किसी फाइल या फोल्डर को ओपन कर देता है। तो ये था लेफ्ट बटन का यूज़। अब चलिए हम दूसरा देखते हैं।
अब है हमारा स्क्रॉल बटन। तो स्क्रॉल बटन पेज अप और पेज डाउन, इट मीन्स अगर आप किसी भी सपोज आप एम एस वर्ड के फाइल पे हैं और आपके पास उस फाइल में 20 पेज है, अगर आपको page up page down it means page के ऊपर या पेज के ऊपर जा नीचे ऊपर नीचे जाना है तो आप स्क्रॉल बटन के थ्रू पेज अप और पेज डाउन कर सकते हैं। तो चलिए हम आपको प्रैक्टिकल करके दिखाते हैं। जैसे देख रही है मेरा एम एस वर्ड का मैंने पेज खोल लिया है, फाइल खोला है। अगर आप मुझे इसमें नीचे जाना है तो हम स्क्रॉल बटन को इस तरह से प्रेस करते रहेंगे, अगर ऊपर जाना है तो आप इस तरह से करेंगे। तो आप देख रहे हैं हम कितना इजीली स्क्रॉल बटन के थ्रू पेज अप और पेज डाउन कर सकते हैं। तो ये था स्क्रॉल बटन का यूज़। अब हम देखेंगे हमारा तीसरा है राइट बटन। तो राइट बटन का यूज़ क्या है, single click program properties. It means किसी भी प्रोग्राम के प्रॉपर्टीज़ को अगर आपको जानना है तो आपको माउस के राइट बटन को क्लिक करना होगा। तो चलिए हम आपको करके दिखाते हैं। अब, अभी आप डेस्कटॉप पे है, अगर आपको डेस्कटॉप का प्रॉपर्टीज़ जानना है तो आपको माउस के राइट बटन को क्लिक करना होगा। तो आप देख रही है डेस्कटॉप का प्रॉपर्टीज़ ओपन हो चुका है। अगर आपको सिस्टम रिफ्रेश भी करना रहता है तो आप माउस के राइट बटन का ही यूज़ करते हैं। अगर आपको इस इस आइकन का अगर प्रॉपर्टीज़ जानना है तो आप यहाँ पे भी राइट बटन क्लिक कीजिए तो ये आपका प्रॉपर्टीज़ का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। तो बेसिकली आप देख रहे हैं कि माउस के राइट बटन का कितना यूज़ है। तो ये था माउस का कंप्लीट यूज़। तो हमने देखा कि लेफ्ट बटन से हम क्या करते हैं, किसी भी फाइल या फोल्डर को अगर सिंगल क्लिक करते हैं तो सिलेक्ट होता है, डबल क्लिक करते हैं तो वो ओपन हो जाता है। और आप लेफ्ट बटन से ही किसी भी चीज़ को सिलेक्ट भी कर सकते हैं इस तरह से। तो आप देख रहे हैं लेफ्ट बटन का बहुत ज़्यादा यूज़ है। उसके बाद हमने स्क्रॉल बटन देखा, अगर आपको पेज अप और पेज डाउन करना है तो आपको स्क्रॉल बटन प्रेस करना है। उसके बाद हमने देखा कि राइट बटन, तो राइट बटन में हमने क्या देखा, किसी भी प्रोग्राम के प्रॉपर्टीज़ को जानने के लिए आपको माउस के राइट बटन का यूज़ करना होता है, चाहे वो आइकन हो, फाइल हो या फोल्डर हो। तो thank you for watching. Video अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट करके बताइए कि वीडियो आपको कैसा लगा, और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले एक भी वीडियो लेक्चर को आप मिस ना करें।